कि अधिया आपको परणाम करता हूं बिहार के तमाम लोग उनको और मैंने करोना पर कई बार बोला है आज पिर बोलने की जोल पड़ गई है करोना में यह लौकडाउन है लौकडाउन का महत्त समझने की कुछ सिस्क्रण चाहिए मैं यहीं समझाने के लिए बार बार बोलता ह हो गया है और यूके पे तो देखिए वहां के प्रधान मंत्री से लेकर प्रिंट चाल्स तक को यह वेमारी हो गई है और स्पेर जैसा देश ढगया इटली ढगया अमेरिका त्वस्त हो गया चाइना की हालत खराब और दुनिया के बड़े-बड़े यह अपने को मेडिकली सब्सक्राइन उनकी हालत खराब है लोग को समझ है लोग में सब्सक्राइब करें के समझे से लिएमगे कोई अबी कोई है अपने घर में छुप करके रहना है और बहुत आफाल काल इस्थिति में ही पसा संक्य उन्मति से बाहर जाना है यही बात मैं समझा रहा हूँ ऐसे भी संसंकट के समय हमारे गरीब बिहारी मजदूर जो बाहर में काम करते हैं बहारी संख्या में अपी तो बॉर्डर को आ गए हैं हमारे लिए बहुत बड़ी चुनोती है हमें बहुत हमदर्दी है उनसे हम सब भी हार बासियों को बहुत प्यार है उनसे उनकी पीड़ा हम समझते हैं भूखे प्यासे ठके हारे मादे कहां कितने दूर से आ रहे हैं लेकिन ये उनको समझना चाहिए कि ओ मुझहां से आ रहा हैं जैसे भी आ रहे हैं पता नहीं कितने लोगों से उतकास पश वाँ कितने लोगों को नुट मोम मुझा होगा और ऐसी इस्थितिमें ये कहना मुश्किल है कि किसके माध्यम से इसको संक्रम हो गया होगा तो अब आए हैं आप बोडर पाएंगे उनके लिए भला यही है कि आपना नाम पता टेलीफोन नंबर दे दें कहां से आए हैं सारा डिटेल्स दे दें जांज कराने के बाद सीमा पर जो आए हैं कुरंटाइन करने के लिए वहां रहें बिहार सरकार में उनके रहने के लिए खाने के लिए दवा के लिए सब कुछ के लिए बहुत अच्छी तैयारी कर रखी है इसके बाद कुछ लोग बॉर्डर से निकल के हैं घरों के तरफ जा रहे हैं तो घर में अपनी से मिलेंगे बच्चों से मिल से मिलेंगे अब ये उनको पता नहीं है वह समझते हैं मुझे स्वस्थ हूँ मुझे कुछ नहीं हुआ है लेकिन ये संक्रमन तो 14 दिन के बाद पता चलता है तो अंजाने में जाते हुए भी जिसको बहुत प्यार करते हैं उसको यह बिमारी दे सकते हैं इसे गाउं में भी आए तो इदम करंटाइन होकर के रहें जिनको थोड़ी भी इस बात की आशनका हो और लक्षण हो तो गाओं के बाहर स्कूल में रहें घर के लोग दूरी बनाते हुए उनको खाना पहुझा दें 14 दिन तक अपने को बिलकुल आइसोलेसन में रखें किसी से संपर्क न करें द को बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा यह बहुत ज़रूरी मटर रस्ती करने वालों के लिए ठीस दुबारा करा हो हूं मटर रस्ती करने के लिए रूट पर निकलेंगे कुछ लोग बैट करके तास केलते हैं इस बेंऊजं करके है इस पी डिटायर हो सकता है गुंड़ पंजी में नाम दर्ज हो सकता है यह आपके लिए सब कहा जा रहा है एक ही तरीका है संक्रमुन से बचना है बचाना है और उसका एक ही तरीका है कि आइसोलिसन में रहना है तो बिहार के बाहर से आने वाले तमाम मजजुरों को मैं बहुत ही विनमबरता से हां जोल करके कह रहा हूं भाई आप आए हो भीड में आये हो किस को छुए हो इसने आपको छुआ है आपको कुछ नहीं पता बहुत खत्बनाएक बिमारी अपने घर वालों को बचाओ परिवार वालों को और एकनम कुरंटाइन में रहो 14 दिन तक किसी को असपर्स नहीं करना किसी को टच नहीं करना और इस बात को नहीं समझोगे तो पूरा भी हाथ भस्त हो जाएगा पूरा देश परिशानी में पड़ जाएगा यह मनोलता प्रसम कठे हिंदू हो मुसल्मान हो सिक्ष हो जाए हि किसी को यह करोना पहुचानता नहीं करोना के लिए को जात का भेद नहीं को मजभ का भेद नहीं कोई पाटी का भेद नहीं को प्रांथ का भेद नहीं को भासा का भेद नहीं को भेद नहीं कोई भेद नहीं है करोना जिसको भी चाहे अपनी चपेट में ले सकता है बचने क कहें कि बाए अकेले रहो चुपके रहो किनारे रहो कुरंटाइन तो